जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अप्रैल माह 2022 के चौथे सप्ताह के कुंभ राशि फल के बारे में। कुंभ राशि के लोगों के लिए 21 अप्रैल से 27 अप्रैल तक का समय कैसा रहेगा, इन सात दिनों में कौन कौन से ग्रह राशि बदलेंगे, किन ग्रहों की युति एक साथ होने वाली है, क्या योग बनने वाले हैं और इन सभी योगों का, ग्रहों का प्रभाव आपकी दिनचर्या को किस तरह से प्रभावित करेगा, जानेंगे सब कुछ विस्तार से आपके जीवन से जुड़े हर एक क्षेत्र के बारे में। फिर वो आपकी शिक्षा हो, स्वास्थ्य है, आपका करियर, आपका व्यापार, प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन, वैवाहिक जीवन, हर चीज के बारे में विस्तार से जानेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहेंगी। तो चलिए ये सबसे पहले जान लेते हैं कि 21 अप्रैल से 27 अप्रैल तक चंद्रमा की स्थिति क्या होगी। तो चंद्रमा धनु राशि से गोचर करेंगे और कुंभ राशि तक जाएंगे। तीन भावों में ही चंद्रमा सक्रिय रहेंगे, धनु, मकर और कुंभ। इसी के अनुसार आपकी दिनचर्या में परिवर्तन होंगे। इसके अलावा दो ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा। बुध ग्रह जो 25 अप्रैल को मेष राशि से निकलकर वृषभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे और शुक्र ये मीन राशि से निकलकर मेष राशि में प्रवेश कर जाएंगे, राहु के साथ युति होगी। इसके अलावा कई ऐसे योग भी बनेंगे जो बेहद खास होने वाले हैं, जैसे सर्वार्थ सिद्धि योग रहेगा, गजकेसरी योग रहेगा, अमृत सिद्धि योग रहेगा और द्विपुष्कर योग भी बनेगा। इसके अलावा गजकेसरी योग इस सप्ताह में बनने वाला है जो काफी खास रहेगा। इसके अलावा एकादशी तिथि होगी जो कि वैशाख मास की एकादशी तिथि है, जो बहुत ही उत्तम मानी जाती है। तो ये हो गई ग्रहों की स्थिति। अब इन्हीं के आधार पर हम जानेंगे ये जो समय है, ये जो सात दिन है, ये आपके लिए किस तरह से व्यतीत होने वाले हैं। तो कुंभ राशि के लोगों के लिए ये जो सप्ताह होगा बीते सप्ताह के मुकाबले काफी बेहतर साबित होगा। इस सप्ताह आपके कार्यक्षेत्र में आपको अपने सीनियर और अपने जूनियर दोनों से ही विशेष रूप से सहयोग की प्राप्ति होगी। अगर आप रोजगार की तलाश में भटक रहे हैं तो आपकी तलाश खत्म हो सकती है। आप अगर प्रयास कर रहे हैं तो उस प्रयास का फल आपको पॉजिटिव देखने को मिलेगा। अगर आप एक बिजनेसमैन हैं, आप व्यवसाय करते हैं, चाहे आप कोई छोटा व्यवसाय करते हैं, चाहे आप बड़ा व्यवसाय करते हैं, तो ये सप्ताह आपके लिए मनचाहे लाभ दिलाने का होगा। व्यापारियों के लिए बहुत ही अनुकूल रिजल्ट मिलेंगे और खास तौर से 25 अप्रैल के बाद बुध का जो राशि परिवर्तन होगा वो बहुत ही ज्यादा अनुकूल रिजल्ट आपको देगा, क्योंकि बुध यहाँ राहु के साथ विराजमान है और अब वृषभ राशि में अकेले होंगे। वहां आपको भरपूर व्यापारियों के लिए भरपूर लाभ देखने को मिलेगा। कारोबार में वृद्धि हो पाएगी। विशेष रूप से कारोबार के सिलसिले में जो यात्राएं होंगी वो शुभ रहेंगी, लाभदायक रहेंगी।
राजनीति के क्षेत्र से जुड़े लोगों के लिए इस सप्ताह कोई बड़ी ज़िम्मेदारी या फिर कोई बड़ा पद प्राप्त हो सकता है। तो राजनीति के क्षेत्र में भी अच्छे लाभ आपको देखने को मिल रहे हैं। अगर आपने परिश्रम किया है, अगर आप प्रयास कर रहे हैं तो इस सप्ताह में आपको उस प्रयास का, उस परिश्रम का पूरा फल मिलने जा रहा है। तो अपने प्रयासों को इसी तरह से आपको जारी रखना है, किसी तरह की कोई कमी नहीं होने देनी है। आसपास के लोग आपके लिए, आपके मूड को हल्का करने के लिए काम करेंगे। लोगों के साथ अच्छी बॉन्डिंग रहेगी आपकी। आपके परिवार के सदस्य माता पिता आपके भाई बहन उन सभी के साथ आपका जो समय होगा, आपका जो पारिवारिक जीवन होगा, वो काफ़ी अच्छा रहेगा। अपने जीवन में आप काफ़ी सक्रिय रहने वाले हैं, हर एक ज़िम्मेदारी को बखूबी निभाएँगे। किसी ना किसी तरह से आपको कहीं से ऐसे लाभ की प्राप्ति होगी जो आपने नहीं सोचा हो और वो आपको प्रोत्साहित करेगी। आप अपना एक बजट भी शेड्यूल करेंगे, जिससे आपकी जो खर्चे हैं वो अच्छे से मैनेज हो जाएँ। आपका जो समय है जो आपका खाली समय है, वो आप अपने दोस्तों के साथ बिताना चाहेंगे या फिर अपने परिवार के साथ कहीं बाहर जाकर आनंद लेना चाहेंगे। तो यात्राओं के लिए भी ये सप्ताह अच्छा है, कहीं ना कहीं कोई ना कोई यात्रा इस सप्ताह में आपकी ज़रूर हो सकती है। वित्तीय तौर पर सुधार ज़रूर होगा धीरे धीरे हो सकता है, लेकिन सुधार ज़रूर होगा, चिंता की कोई बात नहीं है। आप एक मज़बूत रिश्ता भी अपना बना पाएँगे। बुध है 25 अप्रैल को राशि बदलेंगे और 27 को शुक्र राशि बदलेंगे। शुक्र का ये राशि परिवर्तन राहु के साथ युति करेगा और ये स्थितियाँ बेहद अच्छी रहेंगी। हालाँकि कुछ थकावट ज़रूर दे सकती हैं सप्ताह के अंत में। आपके काम काज का जो फल है वो थोड़ा लेट मिल सकता है, जो सप्ताह का अंतिम समय होगा। लेकिन जो आपका जो आपका काम है उसके ज़रिए आपको प्रशंसा ज़रूर मिलेगी। स्टूडेंट्स की अगर बात करें तो स्टूडेंट्स को ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता है। अपने टीचर्स का सहयोग प्राप्त होगा, अपने घर में अपने बड़ों का सहयोग प्राप्त होगा, लेकिन मेहनत करनी होगी, अपनी एकाग्रता को भंग नहीं होने देना है। छोटी छोटी बातों पर झुंझलाहट आ सकता है, इसलिए शांत रहें और खुद को कोसने की बजाय आप चीज़ों का समाधान ढूंढें तो अच्छा है। शनि आपके बारहवें भाव में स्थित है, महीने के अंत में आपकी लगन में प्रवेश करेंगे, तो इस दौरान ऐसे कामों के लिए बहुत अच्छा समय है जो विदेश से जुड़े हुए हैं, जो राजनीति से जुड़े हुए हैं, ऐसे लोगों के लिए बहुत ही उत्तम समय ये रहेगा। अगर विदेश से जुड़ा कोई भी व्यापार करते हैं तो आपको नई चीजों से जुड़ने का मौका भी मिल सकता है, नए स्रोतों को के ज़रिए धन कमाने का मौका मिल सकता है, जो आर्थिक रूप से आपको स्ट्रांग करेगा। इसके लिए आपको शुरुआत से ही अपनी रणनीति अपनाने की जरूरत होगी ताकि किसी भी काम में आपकी कोई कमी ना रह जाए।
इस सप्ताह के अंत में घर परिवार में कुछ खुशियों का आगमन होने वाला है या किसी व्यक्ति के आगमन से खुशियों का माहौल बनने वाला है। आप सप्ताह के अंत तक कहीं घूमने फिरने का एक दिन के लिए ही सही, चाहे पिकनिक आदि जाने का प्रोग्राम बना सकते हैं। प्रेम संबंध अच्छे रहेंगे, दाम्पत्य जीवन में भी मधुरता बनी रहेगी। पहले से अगर कोई परेशानी चली आ रही थी तो वो परेशानी भी दूर होती हुई दिख रही है। आपके प्रियजनों के लिए भी ये समय काफी लाभदायक रहेगा। आपके परिवार के सदस्य एक दूसरे के साथ अच्छे संबंध बनाकर चलेंगे और अपने जो इस राशि के किसी मल्टीनेशनल कंपनी में काम करने वाले जातक हैं, उनके लिए ये समय काफी सफलता भरा है। सफलता की नई ऊंचाइयों को छूने का समय आपके लिए कहा जा सकता है। इस सप्ताह में जो योग बनने वाले हैं, उन योगों का समय समय पर आपको लाभ जरूर मिलता रहेगा। एकादशी तिथि होगी, एकादशी तिथि पर भगवान विष्णु की आराधना जरूर करें। उनके मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, इस मंत्र का जप जरूर करें। बहुत पावरफुल मंत्र है ये, इसका जप आप मन ही मन अगर पूरे दिन करते हैं तो अच्छा रहेगा। साथ में कुछ ऐसे उपाय कर सकते हैं जो इस सप्ताह के लिए काफी विशेष होने वाले हैं आपके लिए। मंगल जो आपके लगन में बैठे हुए हैं, गुरु और शुक्र जो सप्ताह की शुरुआत से ही आपके द्वितीय भाव में है, उसके बाद तीसरे भाव में शुक्र जाएंगे, राहु के साथ युति करेंगे और बुध वहां से निकल चुके होंगे, बुध वृषभ राशि में आप गोचर करेंगे। तो सुंदरकांड का पाठ करना आपके लिए अति उत्तम रहेगा। शनिवार के दिन या फिर मंगलवार के दिन, अगर शनिवार के दिन हो सके तो शनिवार के दिन जरूर करें। सुंदरकांड का एक पाठ करें और पीपल के नीचे चार मुख का एक दीपक जलाएं। चार मुख का दीपक आप खुद घर में बना सकते हैं। आटे से उस चार मुख के दीपक को बनाएं और पीपल के वृक्ष के नीचे उसे आप जरूर जला के आएं। बहुत उत्तम ये उपाय रहेगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हमारी इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें।